Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Spicy matar fry बनाने की recipe. तो चलिए शुरू करते हैं। Spicy matar fry बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में दो tbsp तेल गरम कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे एक tsp बारीक कटा हुआ लहसुन और लहसुन का कलर चेंज होने तक हम इसे तेल में फ्राई करेंगे। तो इस तरह से लहसुन का कलर थोड़ा सुनहरा होने लगे तब तक हमने इसे फ्राई कर लिया। अब इसमें एक चौथाई tsp जीरा ऐड करके दो चुटकी हींग ऐड कर देंगे। जीरे के चटकने के बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से स्लाइसिस में काट लिया है। तो साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे चार छोटी हरी मिर्च और हरी मिर्च को भी हमने बारीक काट लिया है। प्याज के सॉफ्ट होने तक हम इनको तेल में फ्राई कर लेंगे। प्याज के सॉफ्ट होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे दो कप मटर और तेल में इसे भी फ्राई कर लेंगे। तो मटर को फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। तो देखिए मटर को फ्राई करते हुए दो मिनट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई tsp नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। साथ ही में ऐड कर देंगे हाफ tsp काली मिर्च पाउडर, हाफ tsp जीरा पाउडर ऐड कर देंगे और एक चौथाई tsp सेंधा नमक ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही में ऐड करेंगे एक चौथाई कप पानी, मिला लेंगे। और अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर पकने देंगे। बीच में इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो मटर के गलने तक मैंने इसे लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और पका लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। अगर इस डिश को आप थोड़ा और चटपटा बनाना चाहते हैं तो इस स्टेज पर इसमें एक tsp नींबू का रस और एक चौथाई tsp चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, या फिर नींबू के रस की जगह अमचूर पाउडर ऐड कर दें। तो खाने के लिए तैयार है Spicy matar fry। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।